गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज से अपन नाइन्थ क्लास का भी चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं Science का, और पहला चैप्टर बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इसके अलावा आप लोग एट्थ में थे, अब तक रटते आए थे, रट के क्वेश्चन का आंसर लिख दिया, वो सब अब नहीं चलेगा। अब आप समझने की कोशिश करोगे। थोड़े दिन तो आपको थोड़ा अटपटा सा लगेगा, क्योंकि अब तक का पैटर्न थोड़ा अलग था, छोटे छोटे आंसर होते थे। अब आंसर तो अभी भी छोटे होंगे, पर आपको खुद के वर्ड्स में लिखने पड़ेंगे उनको। इसके अलावा समझने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना आप, क्योंकि रटोगे तो मेरे हिसाब से वो आपका नॉलेज स्थायी नहीं रहेगा, वो नॉलेज आपका स्थायी नहीं रहेगा। तो अपन रटेंगे नहीं, उनको क्या करेंगे, अपन समझने की कोशिश करेंगे। मैंने आपका बुक के बुक से पढ़ाऊँगी और इसके अलावा मैंने प्रिंटेड नोट्स है वो भी आपको साथ साथ में प्रोवाइड कर दूँगी इसी लेक्चर के एंड में, ठीक है। तो आज अपना, अब देखो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ अपन एनसीईआरटी फॉलो करेंगे, क्योंकि आपका syllabus according to NCERT, NCERT के अनुसार चलेगा। तो आपका जो सबसे पहला चैप्टर है वो है हमारे आसपास के पदार्थ। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है और बहुत ईजी है। हमारे आसपास के पदार्थ, अपने आसपास में क्या-क्या पाया जाता, कैसा है, क्या है, ये सब अपन पढ़ेंगे। तो सबसे पहली लाइन क्या कहते हैं, जैसे अपन अपने चारों ओर देखते हैं क्या दिखता है, हवा दिखती नहीं है, महसूस कर तक सक सकते हो, सॉरी, भोजन है, पत्थर है, बादल है, तारे, पशु पक्षी, रेत, ये सारे क्या आते हैं आपके पदार्थ होते हैं। तो पदार्थ से तात्पर्य होता है जो स्थान घेरता है और जिसका कोई द्रव्यमान होता है। पदार्थ वो होता है जो क्या करता है, आपके स्थान घेरता है। पदार्थ वो होगा जो स्थान घेरेगा और जिसका कोई ना कोई क्या होगा, आपका द्रव्यमान होगा। पदार्थ वही होता है, क्या होता है, जो स्थान घेरता है, स्थान घेरता है। क्या होगा पदार्थ वो होगा जो स्थान घेरता है, वो क्या कहलाएगा आपका, पदार्थ कहलाएगा, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों ने सुना होगा हिंदी वगैरह में या कई बार बात होती रहती है कि अपना शरीर पंच तत्वों से मिलके बना हुआ है। अपना शरीर किन से मिला हुआ आपके पंच तत्व। पंच तत्व कौन से, वायु, पृथ्वी, अग्नि, जल और आकाश, ठीक है। इन पांच तत्वों से मिलके संपूर्ण शरीर का निर्माण हुआ। तो ये सारे क्या हो गए आपके पदार्थ हो गए। ये सब किस में आ गए आपके पदार्थ में हो गए। तो अपन देखेंगे कि पदार्थ क्या होता है। पदार्थ वो होता है जो स्थान घेरता है। पदार्थ वो होगा जो क्या करेगा आपका स्थान घेरेगा, और जिसका निश्चित क्या होगा आपके द्रव्यमान होगा, जिसका क्या होगा स्थान घेरता है।
और जिसका निश्चित क्या होगा आपका द्रव्यमान होगा, वो पदार्थ होगा। अब ये कह रहा है पदार्थ वो हो गया जो स्थान घेर रहा है, निश्चित द्रव्यमान है, तो उसका स्वरूप कैसे होगा, वो दिखेगा कैसे, क्या-क्या उसके लक्षण होंगे, ये सब अपन देखेंगे। तो पदार्थ का भौतिक स्वरूप, अब इस चीज को समझना, भौतिक से क्या तात्पर्य है, भौतिक किसे कहोगे आप? आप लोग पढ़ते आएंगे ना भौतिक स्वरूप, भौतिक स्वरूप, तो भौतिक से क्या तात्पर्य है? भौतिक का मतलब होता है कोई बाहर से कैसे दिख रहा है। जैसे सपोज आपकी चौक है मेरे हाथ में, तो चौक कैसे दिख रही है, वाइट कलर की दिख रही है, लंबी सी दिख रही है, तो ये क्या हो गया, इसका भौतिक स्वरूप हो गया। ये क्या हो गया, इसका भौतिक स्वरूप हो गया। अब पहला करेक्टर देखते हैं, पहला लक्षण देखते हैं, पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है। पदार्थ क्या होता है, कणों से मिलकर बना होता है। सबने देखा होगा, आप कोई भी टुकड़ा ले लो, लकड़ी का टुकड़ा ले लो, उसके और टुकड़े करो तोड़ के, मिट्टी ले लो उसके और टुकड़े करो, पत्थर ले लो उसके और टुकड़े करो, मिट्टी का घड़ा ले लो उसके और टुकड़े करो, तो ये सब देखोगे तो क्या होगा, कणों से मिलके बना होता है। अब पता कैसे चले कणों से मिलके बना होता है? इसके लिए अपन एक प्रयोग करते हैं, अपन एक बीकर लेते हैं, ठीक है, या आप एक गिलास ले लो, उसमें अपन ने आधा गिलास पानी से भर दिया। अब क्या करते हैं अपन, जैसे ही आपने गिलास लिया उसमें पानी डाला, थोड़ा सा उसमें नमक डाल दो और थोड़ी सी चीनी डाल दो और चम्मच से हिला दो। चीनी और नमक को चम्मच से हिला दिया, ठीक है, तो थोड़ी देर में चीनी और नमक क्या हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। तो वो चले कहाँ गए, कहाँ चले गए बताओ, कहाँ चले गए? वो चले गए क्योंकि पदार्थ मतलब चीनी और शक्कर दोनों क्या आपके पदार्थ और किसी न किसी से मिलके बने हुए, मतलब कणों से मिलके बने, तो वो पानी के अंदर क्या हो गए, घुल गए, मेल्ट हो गए, मिक्स हो गए। तो इससे सिद्ध हो रहा है कि पदार्थ किससे मिलके बना हुआ, आपके कणों से, क्योंकि कण ही तो उसमें क्या हो गया, आपके घुल गए। अगर घुलते नहीं तो वो क्या होता, पदार्थ की श्रेणी में आता क्या? नहीं आता। अब आप ये कह रहे होंगे कि जैसे आप पत्थर को लो, नहीं घुलेगा, तो क्या पदार्थ नहीं है? पत्थर भी पदार्थ है, पर कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो घुल जाते हैं और कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो नहीं घुलते हैं, ठीक है। ये अपन इसके लिए प्रयोग करके देखेंगे। अभी अपन ने देखा, एक प्रयोग और देखते हैं अपन।
अब देखो अपन क्या करते हैं, एक प्रयोग और है, अपन एक बीकर ले ले, ठीक है, गिलास ले लो आप, उसमें क्या किया, पानी डाला, ठीक है। अब उसमें डाल देते हैं अपन नीला कलर या पोटेशियम परमैंगनेट डाल दो, लाल दवा जिसको बोलते हैं, इससे पानी को शुद्ध किया जाता है, लाल दवा बोल दो, पोटेशियम परमैंगनेट बोल दो। इसको इसमें डाला तो धीरे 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 पानी का कलर कैसे हो जाएगा, लाल दवा जैसा हो जाएगा। क्यों हुआ? क्योंकि जो आपके लाल दवा के कण थे वो क्या हो गए, अपने टुकड़ों में टूट गए, अपने टुकड़ों में टूट गए और क्या हो गए, अलग अलग हो गए। तो इससे सिद्ध होता है पदार्थ के कण छोटे छोटे होते हैं। पदार्थ के कण क्या होते हैं आपके, छोटे छोटे होते हैं, और अंत में किस में बढ़ जाएंगे, जो मूल कण होता है। तो पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, इतने छोटे होते हैं कि अपन सोच भी नहीं सकते कि इतने छोटे होते हैं। अब अपन ने चीनी में डाली तो चीनी का वैसे तो क्रिस्टल दिखता है, चीनी के दाने को हाथ में ले सकते हो, पर जब पानी में घुल गया तो ले सकते हो क्या नहीं ले सकते हो, इसमें मिक्स हो गया। तो इससे सिद्ध होता है कि पदार्थ होता है वो क्या होता है, छोटे छोटे कणों से मिलके बना होता है। पदार्थ छोटे छोटे कणों से मिलके बना होता है। अब तीसरा इससे जोड़ सकते हो, पदार्थ छोटे छोटे कणों से मिलके बना होता है। तो ये थे पदार्थ के गुण या भौतिक गुण। और क्या क्या लक्षण होते हैं, अब देखो ये कह रहा है पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। कौन सा स्थान होता है आपका, रिक्त स्थान होता है। रिक्त स्थान होने से क्या फायदा होगा, अगर रिक्त स्थान नहीं होता तो जो पानी है आपका, जो पानी है वो क्या होता आपके चीनी के अंदर, सॉरी चीनी आपके पानी के अंदर नहीं घुल पाती। क्यों नहीं घुल पाती? अगर खाली जगह नहीं होती तो उसके अंदर क्या करते हैं आपके प्रवेश नहीं कर पाते। कौन? पानी के कण। नमक है, चीनी है, शर्करा है, चाय है, कॉफ़ी है, इन सब के बीच में क्या होता है, सॉरी रिक्त स्थान होता है, जिसकी वजह से ये कण क्या करेंगे, दूसरे कण इनके अंदर आके मिक्स हो जाएंगे और आसानी से क्या होंगे, घुल जाएंगे। इससे सिद्ध होता है कि इनके बीच में रिक्त स्थान था। अब अगला क्वेश्चन है, पदार्थ के कण निरंतर गति करते। भाई देखो गति नहीं करता तो चीनी का क्रिस्टल वहीं पड़ा रहता, चीनी का क्रिस्टल, वो चीनी का जो दाना था वहीं पड़ा रहता, वो गति करा, उसके अंदर रिक्त स्थान था, उसके अंदर पानी प्रवेश करा, फिर वो गति करके पूरे पानी में फैल गया। तभी तो अपन को चीनी पानी कैसा लगता है, मीठा लगता है, या शिकंजी बनाते हैं तो वो कैसी लगती है आपकी, मीठी लगती है। अगर नमक नहीं डाला तो खट्टी, वो सॉरी नींबू ज़्यादा डाल दिया तो कड़वी भी खट्टी भी लग सकती है। तो कैसे पता चला, क्योंकि ये कण क्या करते हैं, निरंतर गति करते हैं। अब आपके एनसीईआरटी में डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, रीजनिंग बेस्ड कारण वाले क्वेश्चन आएंगे।
जैसे आपके घर में है पूजा घर, सबके होता है, सुबह शाम बत्ती करते हो, ठीक है, कोई मोमबत्ती जलाता है जब दीपावली होती है, ठीक है, अगरबत्ती जलाते हैं, दिया जलाते हैं। तो धीरे धीरे क्या होता है, जैसे आपके मोमबत्ती जली, ठीक है, अभी मोमबत्ती जल सॉरी अगरबत्ती जलाई है तो उसकी खुशबू पूजा घर तक ही आ रही है। धीरे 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 क्या होगा, वो अगर खुशबू वाली है तो पूरे घर में क्या हो गया, आपके अगरबत्ती की अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी। क्यों आई? क्योंकि पदार्थ के कण निरंतर गतिशील है। पदार्थ के कण निरंतर गतिशील है। इससे सिद्ध होता है कि अगर अगरबत्ती की खुशबू आपको पूरे घर में मिल रही है, इसका एकमात्र कारण है पदार्थ के कण गतिशील है। तो अपन ने देखा कि पदार्थ वो होता है जो क्या करता है, आपका स्थान घेरता है। पदार्थ वो होता है जो स्थान घेरता है और जिसका एक आयतन होता है। इसके अलावा पदार्थ के भौतिक गुण देखें, पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, इन कणों के मध्य रिक्त स्थान होता है और ये कण क्या होते हैं आपके, बहुत छोटे होते हैं। तो ये सब देखे अपन ने पदार्थ के गुण, ठीक है। अब देखो जो अपन ने देखा था उसको अपन ऐसे देख सकते हैं, ये मैंने नोट्स प्रिपेयर किए तो आप इसको अच्छे से देख सकते हो। पदार्थ, पदार्थ कौन होंगे? ठोस, द्रव और गैस। पदार्थ कौन होंगे? ठोस, द्रव और गैस। ये एक्चुअल में क्या है, पदार्थ की अवस्थाएं हैं। ये क्या है, पदार्थ की अवस्थाएं होती है। वैसे पदार्थ की पांच अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव, गैस जो दे रखी है। इसके अलावा होती है प्लाज्मा। इसके अलावा क्या होती है आपकी प्लाज्मा, और क्या हो गया आपकी बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। क्या हो गया आपकी बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ठीक है। तो आप देखना पदार्थ की तीन अवस्थाएं तो लिख रखी है। एक होती है आपकी प्लाज्मा, एक होती है आपकी प्लाज्मा, एक होती है आपकी बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। ये मैं आपको जब पढ़ाऊंगी, अभी आया नहीं टॉपिक, इसी चैप्टर में आ जाएगा तो अपन डिटेल से देख लेंगे। तो ठोस का मतलब जिसका आकार निश्चित हो, जिसका आयतन निश्चित हो, ठीक है, ये बहता नहीं हो। जैसे आपने पत्थर लिया वो बहने लगा थोड़ी, गुड़क सकता, बहेगा नहीं। इसके कण अत्यंत पास पास होंगे। इस ये इंपॉर्टेंट करेक्टर है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे अपने।
तो ठोस वो होता है जिसका आकार निश्चित हो, आयतन निश्चित हो, बहता नहीं हो, उसके कण अत्यंत पास पास और संपीड़ित का मतलब होता है दबाना। अगर आप ठोस को दबाओगे तो वो दबेगा नहीं, संपीड़ित नहीं होगा। तो ये थे आपके ठोस के कण। अब है द्रव। द्रव का कोई निश्चित आकार नहीं होता। पानी को गिलास में डाला, गिलास जैसा, कटोरी में डाला, कटोरी जैसा, भगोने में डाला, भगोने जैसा, बीकर में डाला, बीकर जैसा, ठीक है। आयतन निश्चित होता। कई बार बच्चे यहाँ कंफ्यूजन होते हैं कि द्रव का आयतन निश्चित होता है, नहीं होता है। द्रव का आयतन निश्चित होता है, ये ध्यान रखना आपको। द्रव का आयतन निश्चित होता है, बहता है। द्रव का करेक्टर क्या है? बहता है। कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। ठोस में भी होता है पर ठोस में बहुत कम होता है, इसमें बहुत ज़्यादा होता है। गैस से कम होता है और ठोस से ज़्यादा होता है। कुछ संपीड़ित हो सकते हैं। अगर आपने क्या किया, बैलून में पानी डाल दिया, गुब्बारे में पानी डाल दिया, फिर उसको दबा रहे हो, तो वो क्या हो सकता है आपका संपीड़ित हो सकता। अब चलते हैं गैस में, कोई आकार निश्चित नहीं है, गैस चारों ओर गैस ही गैस है। आयतन भी क्या होता है आपका अनिश्चित होता है। बहती हवा हमेशा बहती रहती है। कणों के मध्य बहुत ज़्यादा रिक्त स्थान होता है, ये ध्यान रखना। और संपीड़ित भी सबसे ज़्यादा होती है। संपीड़ित भी क्या होती है आपकी गैस सबसे ज़्यादा होती है। तो अपन ने देखे पदार्थ, पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं। पदार्थ वो होता है जो स्थान घेरता है और जिसका आयतन होता है। पदार्थ वो होता है जो स्थान घेरता है और जिसका आयतन होता है। दोनों में से एक करेक्टर तो होगा ही होगा, ठीक है। तो ये थे आपके पदार्थ। आज इतना ही देखेंगे अपन।